थंड में तूलसी है बेहत गुनकारी नियमित सेवन से होंगे कमाल के फाइदे आपकी हेल्थ के लिए तूलसी बहुत फाइदे मन्द है वैसे तो तूलसी के एक नहीं अनेकों फाइदे हैं लेकिन थंड में तूलसी के फाइदे दोगने हो जाती हैं थंड का मौसम अपने सा पद्सर्ती, जुखाम, बुखार जीसे तमाम बिमारियां लेकर आता है तुलसी हमारे लिए सिर्फ पौदा नहीं है बलकि हमारे धर्म और संस्करिती का एहम हिस्सा है हिंदू धर्म में तुलसी पूझनिया है कहते हैं कि घर के आंगन में तुलसी होती है वहाँ बिमारियां या बैक्टीरियां अपना डेरा नहीं जमा पाती तुलसी औश्दिय गुनों से बरपूर होती है आपकी हेल्थ के लिए तुलसी बहुत फाइदे मंद है वैसे तो तुलसी के एक नहीं अनेक फाइदे हैं लेकिन ठंड में तुलसी के फाइदे दोग नहीं हो जाते हैं बुखार होगा कम सरदी के मौसम में जज़ादतर लोग सरदी जुखाम बुखार से परेशान रहते हैं ऐसे में अगर आपको तेज बुखार हो तो तूलसी की पत्यों का काड़ा बना कर पी सकते हैं काड़ा बनाने के लिए आदा लेटर पानी में तूलसी की पत्यां शक्कर, दूद और इलाइची पाउडर मिला कर इन सभी चीजों को उबाल कर पी हैं तुलसी की पत्तियों का काड़ा पीने से शरीर का टेंपरेचर कम होता है दरसल तुलसी में एंटी बैक्टीरियल प्रापरटीज होती हैं जो हर तरह के वाइरल इंफेक्शन से शरीर की रक्षा करती है जमे कफ से शुटकारा लगातार कफ बनने की वज़ा से सांस लेने में दिक्कत होने लगती है ऐसे में तुलसी आपकी नाक, सास, नली और लंग्स में जमा कफ को निकालने में मदद करती है अस्तमा सर्दी जुखाम और फेफणों की बीमारियों में तुलसी आपके लिए बचाफ सिध्ध हो सकती है गले में खराश होने पर तुलसी की पत्तियो में लौंग और नमक के पानी को मिलाकर उबाल कर इसे पिएं इससे आपको काफ़ी फायदा मिलेगा स्ट्रेस कम करती है तुलसी तुलसी में वो खुबी है जो आपके पूरे दिन की ठकावट को पल भर में दूर कर सकती है अगर आप किसी भी तनाफ से गुजर रहे हैं तो रात को दूद में तुलसी के कुछ पत्ते मिलाकर उबालें और फिर दूद को पीलें या दूद आपके नर्वस सिस्टम को अराम पहुचाएगा और आपका तनाफ कम हो जाएगा इमिनिटी होगी स्ट्रॉंग लगातार जिस तरह से कुरोना महमारी हमारे इर्द गिर्द गुम रही है ऐसे में बॉड़ी की इमिनिटी स्ट्रॉंग होने सबसे ज़्यादा जरूरी है इसमें तुलसी आपकी मदद कर सकती है दरसल तुलसी में भरपूर मातरा में एंटी बैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेट्री प्रपटीज होती है जो आपके इमिनिटी सिस्टम को स्ट्रॉंग बनाती है कई बिमारियों का इलाज है ये काड़ा सर्दी जुखाम हो जाए या आप मौसमी फ्लू के शिकार हो जाएं तो तुलसी का ये काड़ा आपके तमाम बिमारियों का इलाज बन सकता है इस काड़े को बनाने के लिए तुलसी के कुछ पत्ते लें और पानी में डाल लें और इन्हें उभार लें अब उसमें मिश्री और काली मिर्च डाल कर अच्छे से मिला लें और फिर इस काड़े का सेवन करें सर्दी के मौसम में तुलसी का ये काड़ा कई सीजनल बिमारियों की दवा हो सकता है आपको जुरूर जानकारी अच्छी लगी है ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजर होंगे तब तक के लिए धन्यवाद